साथियों नमस्कार। Kitabi Duniya की महामारी सीरीज के अंतर्गत आज हम लेकर आए हैं हिंदी के बहुत महत्वपूर्ण कवि केदारनाथ सिंह की कविता अकाल में दूब। साथियों, आज के समय को देखिएगा, महामारी के समय को देखिएगा और इस कविता के जरिए महसूस करिएगा कि महामारी क्या होती है। तो पेश है कविता अकाल में दूब। भयानक सूखा है, पक्षी छोड़कर चले गए हैं पेड़ों को, बिलों को छोड़कर चले गए हैं चींटे चींटियाँ, देहरी और चौखट पता नहीं कहाँ किधर चले गए हैं घरों को छोड़कर। भयानक सूखा है, मवेशी खड़े हैं एक दूसरे का मुंह ताकते हुए, कहते हैं पिता ऐसा अकाल कभी नहीं देखा, ऐसा अकाल कि बस्ती में दूब तक झुलस जाए। सुना नहीं कभी दूब मगर मरती नहीं, कहते हैं वह और हो जाते हैं चुप। निकलता हूँ मैं दूब की तलाश में, खोजता हूँ परती पर, पराठ, झांकता हूँ कुओं में, छान डालता हूँ गली चौराहे, मिलती नहीं दूब। मुझे मिलते हैं मुँह बाए घड़े, बाल्टियाँ लोटे परात, झांकता हूँ घड़ों में, लोगों की आँखों की कटोरियों में, झांकता हूँ मैं, मिलती नहीं मिलती नहीं दूब। अंत में सारी बस्ती छान कर लौटता हूँ निराश, लांघता हूँ कुएं के पास। सूखी नाली की अचानक मुझे दिख जाती है शीशे के बिखरे हुए टुकड़ों के बीच एक हरी पत्ती। दूब है, हाँ हाँ दूब है, पहचानता हूँ मैं। लौट कर ये खबर देता हूँ पिता को। अंधेरे में भी दमक उठता है उनका चेहरा, है अभी बहुत कुछ है अगर बची है दूब, बुदबुदाते हैं वह, फिर गहरे विचार में खो जाते हैं पिता। साथियों, ये हिंदी के महत्वपूर्ण कवि केदारनाथ सिंह की जी की कविता है। अगर ये कविता आज के समय से आपको महत्वपूर्ण लगे और Kitabi Duniya का प्रयास आपको सार्थक लगे तो चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करिएगा। नमस्कार।